विश्व हिंदू परिशत बजरंग दल की एक बैठक सा प्रेस वारता शुकरवार को विश्वनाथ मंदिर में हुई बजरंग दल जिला गौरक्षा प्रमुक सीता राम हिंदू ने बताया कि बजरंग दल गौग गीता गौरी गंगा और गाइतरी की सुरक्षा के लिए हमेशा से प्रतिबद रहा है जिस प्रकार विगत कुछ दिनों में हिंदू मंदिरों में चोरिया धर्मातरन गौत असकरी लव जिहाद बड़ी है इससे साफ पता चलता है कि असमाजिक तत्वों में प्रशाशन का भय समाप्त हो चुका है बिड़ने में जिस प्रकार एक नाबालिक बहन के साथ कू कर्म किया गया ये कोई आम अपराभिक घटना नहीं है वहब बजरंगल प्रशाशन से अपील करती है कि जल्द से जल्द सारे दोशियों को पकड़ कर कारवाई करे आगामी पाच जून को वहब बजरंगल बिन्नी पीढ़ित के घर कूच करेगी बजरंगल प्रशाशन को हर तरह से सहयोग करेगी एवम जल्द ही एक हेल्प लाइन नंबर भी जारी करेगी वहब गौरक्षा सनवर्धन परिसद हजारी बाग के प्रमुक रविश्रंकर पांडे ने 24 मई से 31 मई को प्रांत्य प्रसेक्षन वर्ग में गिरिडी से आई बजरंगियों को सम्मानित भी किया एवम वहां बजरंग दल नगर इकाई में नगर संयोजक के रूप में गौरफ कुमार अन्शूस सा संयोजक शुभमचा सा संयोजक पांटे सुरक्षा प्रमुक सुजीत सिंग विद्यार्थी संपर्क प्रमुक कनहिया पांडे के घोशना होने पर बधाई दी मौके पे बजरंग दल जला संयोजक रृतेश पांडे वहिपनागर उपाध्यक्ष जोती साहा नगर सत्संग प्रमुक विक्रम शर्मा नगर मिलन केंदुर प्रमुक उत्तम जी बजरंग दल बेंगाबाद प्रमुक बसंस संग एवम काफी संख्या में बजरंग दल के कार करता मौजूद थे कि अपनी उसके साथ बहुत कुछ भी क्यादया कम है उसके साथ पुवा में उसका लास मिला हम लोको जनकारी मिला हुई कर्जों में लोग देख वेटी के सुनते हैं कि अबतारी हुई है इससे समाज संतुष नहीं है तो पहिरंगर पांस तारी को भरकट्टा कुछ करेगा कि इसके तैयारी हम लोग कर रहे हैं रूप रेखा बना रहे हैं और जीले में बहुत तरह की घटनाए है घट रही है सब पर नदर बनाए हुए असा घटन चायो लब जहाद हो चायो गोहत्या हो धर्मांत्रान हो जा फिर लेन जहाद हो वेरंदल रूप रेखा तैयार कर श्रयहां थाले हैं और समाद जो है वह्रंदल को समाद चलता है समाद के सदिश्वा कि लिए हम लोग पर सी सभी सन के लिए गयρεं परति के हम लोग इन पड़े कि त्यार है वत कि भी हैं समाद कि उसकी सेवा के लिए हम लोग हमेशा अध Coun leaking कि आख तो piece को और बिर्नी को बेटी को इसाफ मिले, परसासन को हम लोग आंटी मेटम देंगे, फासतारी को हम लोग बिर्नी जा रहे हैं, और फरकटा परकंट कुछ करेंगे हम लोग.